Hare Krishna everyone, welcome back to my channel ConciousLiving। आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे जिसके लिए मैंने कभी स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि मैं इस पे एक वीडियो बनाऊंगी। आप थंबनेल से समझ ही गए होंगे। जी हाँ, हम लोग आज डिस्कस करेंगे जो Tirupati मंदिर की laddu controversy है। क्या आप जानते हैं इस laddu controversy में जो एलिगेशंस लग रहे हैं उनके लिए फॉर्मर ttd chairman पहुंच चुके हैं ऑनरेबल सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट में, और उन्होंने ये मांग रखी है कि एक इंडिपेंडेंट कमेटी फॉर्म करी जाए जो मंदिर में चढ़ाए गए भोग और भक्तों में बांटे गए प्रसाद के इंग्रेडिएंट्स ऊपर अच्छे से इन्वेस्टिगेट करे और इन एलिगेशंस के ऊपर एक फाइंडिंग्स दे पाए। आप में से जो लोग नहीं जानते हैं कि ये laddu controversy क्या है, उन लोगों के लिए मैं थोड़ा ब्रीफ कर देती हूँ। हम सभी ने Tirupati बालाजी के मंदिर की महिमा के बारे में ज़रूर सुना होगा, साथ ही वहाँ का वर्ल्ड फेमस laddu प्रसाद के बारे में भी। को बता दें कि Tirupati में वो लड्डू 300 सालों से बनाए जा रहे हैं, वह भक्तों में बांटे जा रहे हैं। वहाँ ये लड्डू अलग-अलग वेट व साइज़ में बनाए जाते हैं। आप सबने भी वह प्रसाद कभी ना कभी ज़रूर पाया होगा। Tirupati मंदिर का प्रसाद इतना को उसको इतना सम्मान है कि जो भी वहाँ जाता है वह अपने प्रियजनों के लिए वह प्रसाद अवश्य लाता है। या आपने भी कभी अपने प्रियजन जो वहाँ जा रहे हैं उनसे वह प्रसाद लाकर देने का अनुरोध अवश्य किया होगा। अब आप सोचिए, अगर आपको कोई ये कह दे कि उस महाप्रसाद में एनिमल फैट मिलाया गया है, तब आपको कैसा लगेगा? अब ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ? क्योंकि लैब रिपोर्ट में ये सामने आया है कि Tirupati मंदिर का मुख्य प्रसाद जो भक्तों में बांटा जाता था उसमें क-, काम आने वाले घी के अंदर सिर्फ एडल्ट्रेशन ही नहीं है, बल्कि ऐसे सब्सटेंसेस यूज़ किए गए हैं जिनका कोई, जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। उस लैब रिपोर्ट के मुताबिक उसमें animal fat and, uh, extracted from cow beef, pig and fish oil मिलाया गया था। देखिए, सुनने में ये कितना अजीब लगता है। प्रसाद का अर्थ सिर्फ खाने की वस्तु नहीं होता, उसमें भगवान की कृपा होती है। अब देखिए, जो शुद्ध वैष्णव है वो प्याज और लहसुन का भी उपयोग नहीं करते हैं, उन्हें ये सब खिलाया गया। और उससे भी दुख की बात यह है कि ऐसी चीज़ का श्री वेंकटेश भगवान को भोग लगाया गया सिर्फ लालच या किसी साजिश के लिए। अब आप सोचिए, इससे वेंकटेश स्वामी के भक्तों को, वैष्णवों को और सभी हिंदुओं की आस्था को, उनके हृदय को कितनी ठेस पहुंची है। और उसमें भी काऊ बीफ मिलाया। हमारे धर्म ग्रंथों में गाय को माँ का दर्जा दिया गया है। गाय में सभी 33 कोटि देवी देवता निवास करते हैं, यह भी माना गया है। भगवान को गोपालक कहा जाता है। भगवान का जो धाम है उसका नाम कृष्ण धाम नहीं है, बल्कि गोलोक धाम है। अब आप सोचिए क्या स्थान होगा गाय का हमारे सनातन धर्म में। अब ऐसे में कौन ये सोचेगा कि Tirupati स्वामी का महाप्रसाद जब बटेगा तब उस पे ऐसे एलिगेशंस खड़े हो जाएंगे। बट अब जब ऐसे एलिगेशंस खड़े हो गए हैं तो we have to revisit our basics. और इसी के लिए श्रील प्रभुपाद ने एक प्रिंसिपल दिया था, प्योरिटी is the force.
अर्थात प्योरिटी यानी पवित्रता सर्वोपरि है। अगर आप आध्यात्मिक आध्यात्मिकता की ओर बढ़ रहे हैं तो आपका हृदय, मन, वचन, वाणी, व्यवहार सब कुछ पवित्र होना चाहिए। और यहाँ ऐसा समय आ खड़ा है कि जिसमें हम हृदय की पवित्रता की नहीं अपितु घी की पवित्रता की बात कर रहे हैं। अब जो शुद्ध वैष्णव है उनके मन में ये यह प्रश्न आ रहा होगा कि हमने हमारे जीवन पर्यंत में कभी ना कभी ये प्रसाद अवश्य पाया है, तो अब हमें क्या करना चाहिए, इसका प्रायश्चित कैसे हो? तो उसके लिए आप सिर्फ अपने हृदय में भगवान से हाथ जोड़ के क्षमा याचना कर सकते हैं, क्योंकि वो सर्वत्र है, उन्हें सब ज्ञान ज्ञात है कि ये आपने इंटेंशनली नहीं किया है, ये अपराध अनइंटेंशनली हुआ है। और वैसे भी इसी के संबंध में भगवान श्री कृष्ण ने गीता में स्वयं कहा है, चैप्टर नाइन वर्स ट्वेंटी सिक्स, पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छति तद् अहं भक्ति उपहृतम् अश्नामि प्रयतात्मनः। अर्थात पत्र यानी पत्ता, पुष्प, फल, तोयम यानी जल, जो भी मेरे भक्त मुझे भक्तिपूर्वक समर्पित करते हैं, भेंट करते हैं, उस भक्ति भाव से अर्पित भोग को मैं स्वीकार करता हूँ। इसलिए जिन्होंने भी जाने अनजाने में उस लड्डू का, महाप्रसाद का भगवान वेंकटेश स्वामी को भोग अर्पित किया है या वो महाप्रसाद के रूप में भक्तों को वितरित किया है, वह सब सभी अपराध अनजाने में ही हुआ है। इसके लिए इतना शोक ना करें, पर हाँ, आगे से ये चीज़ ना हो उसके लिए हमें आवाज़ उठानी होगी। इसमें एक कमेटी फॉर्म कर कर सारी चीज़ की लैब टेस्टिंग हो, उसके बाद ही वैसा भोग बनाया जाए भविष्य में। इसकी व्यवस्था के लिए हमें अवश्य आवाज़ उठानी होगी, क्योंकि तामसिक या राजसिक भोग में कभी भी पवित्रता नहीं हो सकती, तभी हम उसे ग्रह हम वैष्णव उसे ग्रहण नहीं करते। और इस तरीके का अपराध अगर जानबूझकर किया जाए तो वो क्षमा योग्य नहीं होता। अंत में भगवान से यही प्रार्थना है कि वह सबको सद्बुद्धि दे। हरे कृष्ण।